किसान भायो नमस्कार मैं जितेंद्र सिंञ मेरे यूटुब चैनल किसान संगवारी में आप सभी का स्वागत करता किसान भायो अगर आभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किये तब सब्सक्राइब कर लिजेगा और आज हम बात करते हैं आज की जो टॉपिक है वो है अधरक की फसल लगाने की पूरी विधी के बारे में तो किसान भायो सबसे पहले हमी स्टार्ट करते हैं यह अधरक की फसल जो है अधरक की खेती हमें कब करना चीए तो किसान भायो यहां पर दिख लिते हम अधरक की खेती सबसे पहला सवाल आता है इसका कब करना चाहिए? कब करना चाहिए? पहला सवाल किसान भायो अधरक की खेती अप्रेल और मैं महिने में करना चाहिए क्योंकि इस महिने में गर्मी बहुत चाहदा रहता है क्योंकि अधरक की खेती है उसे गर्मी की बहुत अवसक्ता पड़ती है क्योंकि बगर गर्मी का ये फसल उत्पादन करना मुस्किल हो जाता है कि जो हमारा जो अधरक का जो बीज रहता है उसको सुखाना पड़ता है उसको step by step हम आगे बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात किये कि ये अधरक की खेती में को हमें कब करना चीए तो अप्रेल या मई महिने में गर्मी में करना चीए दूसरा सवाल ये आता है कि अधरक की खेती के हम तो कर रहे हैं अप्रेल या मई में अब हमें मिट्टी के तयार करना है खेतों की तयारी खेतों की तयारी कैसे करना तो सबसे पहले किसान भाई ये बताना चाहूंगा कि जिस खेत में हम अधरक की खेती करने जा रहे हैं उस खेत की सबसे पहले हमें मिट्टी की परिछड करा लेना है क्योंकि उसमें ये पता चलेगा कितनी मात्रा में NPK है कितनी मात्रा में pH मान है क्योंकि उस समय हमारे खेत की जो pH मान होना चीए 6.5 से ले करके 7.5 pH मान होना चीए और यह मान हमें ऐसानी से पता नहीं चलता है इसके लिए हमें मिट्टी का परिछड कराना चीए तो किसान भायो खेत की तयारी करने के पहले हमें मिट्टी का परिछड कराना चीए उसके बाद क्या करना है?」 यह जो खेट है है हैं पहले उसकी गहरी कराना है पहले बखर ये नांगर या आता है तो कम से कम पहरेख़ या ज्यादा बेटर रहेगा ताकि मिट्टी जो भूरभूरा हो जाए क्योंकि जो अधरक के खेती कर रहे हैं अधरक की जो फसल है जमीन के अंदर लगने वाल फसल है और जमीन जब तक भूरभूरा नहीं होगा ये इसका जो कांदा है जो साइज है उसका ये क्या है बढ़े गए नहीं क्योंकि ज्यादा मजबूत रहेगा मिट्टी तो बढ़े गए नहीं तो फसल में उत्पादान में कमी आ सकता है तो हमें क्या करना है ज्यादा ज्यादा जोताई करना है मिट्टी को पूर्ड रूप से भूरभूरा करना है उसके बाद हमें ये मतलब भूरबूरा करके तयार करना है किसान भाईयों इसके बाद हम आगे बाद करते हैं इसमें बीज कितना लगता है इसमें जो बीज लगना है 1000 केजी से ले करके 1100 केजी हमें बीज लगाना है और इस जो बीज है इसको क्या करना है बीज को सबसे पहले इसका भी विद्धी बता दो, सबसे पहले हमें इस बीज को अच्छे सी सुखा लेना है, सुखाने के बाद हमें करबेंडा जीम, करबेंडा मिन को इससे हमें उसका ट्रीटमेंट करना है, और इसमें जो भी है जो बीज रहता है अधरक का, उसमें धूल मिट्टी जो भी रहत अध्रक उत्रे में रखके उपा से सिर्फ मिट्टी ढखते बने इतनी गहराई करके हमें इसको बीज को लगाना है अब बात करते हैं हम इसमें इसकी जो दूरी है कितनी कितनी मात्रा में कितनी कितनी दूरी में लगाना है इसको पूरा हम बात करते हैं इसकी जो दूरी बनान लगाना है दो लाइन से दो लाइन से लगाना है तो उसमें क्या करना है जो बीज से बीज की दूरी है बीज से बीज की दूरी है आठ से नौ इंच रहेगा यह जो है आठ से नौ इंच की दूरी में रहेगा यह पहला पट्टी और दूसरी पट्टी जो है इसका पट्टी से पट्टी के दूरी क्योंकि हमें इस सीधे सीधे में इसका लगाना है तो यहां पर हम इसका एक कतार बना लिए तो यहां से बीज से बीज की दूरी हम बनाए आठ से नौ इंच उसके बाद जो कतार रखेंगे यह जो कतार है यह कतार से कतार के दूरी रहेगा एक फिट बीज से बीज की दूरी, बीज से बीज की दूरी है, वो आठ से नो इंच और ये कतार से कतार की दूरी, एक फिट, उसके बाद ये हमारा क्या हुआ, दो पत्टी में लगेगा, मतलब एक ही कतार के पास दो पट्टी लगए उसके बाद हमें चलने के लिए या तो फिर जगह चीए जो यहां से थोड़ी से दूर रहेगा यह साड़े चार से लेकर पांस फिट की दूरी में फिर इस सेम विधी से में दो कतार में फिर लगाना रहेगा इसमें जो है यहां से लग लगए उसके बाद हमें चलने के लिए या तो गेप यहां पर होना चाहिए इसकी जो दूरी होना चीए यह 13 Halfight की दूरी इसका होना चीब सबसे पहले हमें इसमें गोबर खाद डालना है गोबर खाद डालना है पांच ट्राली से लेकर के आठ ट्राली गोबर खाद डालना है क्योंकि ये जब गोबर खाद डालेगा तो इसमें क्या है ज्यादा जमीन वाला फसल है तो गोबर खाद क्या करता है ज्यादस ज्यादा इसमें पोशक्त तो देता है और यह आर्गनिक होता है क्योंकि इसमें अधरक जो है ज्यादा तर चाय वगर के लिए इस्तिमाल के जाता है या बहुत अच्छे दवाया की रूप में या मसाले की रूप में इस्तिमाल करते हैं और इसमें जो गोबर खाद डालते हैं क्योंकि सारी खाद एक तरफ तो गोबर खाद एक तरफ तो पहला प्रात्मिक्ता हमें गोबर खाद में देना है और पांच से आठ ट्राली प्रती एकड के हिसाब से हमें इसको डालना रहेगा उसके बाद आपको जो भी चीज़ डालना है इसमें इस्ट्रा इन पीचे डालना है फास लगाने वाला किसान होगा उसके पास आप इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा धन्यवाद